Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 22 July 2020 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपनी मोटिवेशनल लाइन को देख लेते हैं। हर सुबह ये पाँच बातें खुद से जरूर बोलें। पहला, मैं सबसे अच्छा हूँ। दूसरा, मैं ये काम कर सकता हूँ। तीसरा, भगवान हमेशा मेरे साथ है। चौथा, मैं एक विजेता हूँ। और पांचवा, आज का दिन मेरा दिन है। पहला पॉइंट जो है कि मैं सबसे अच्छा हूँ। जब तक आपके अंदर ये भावना नहीं आएगी कि मैं ही सबसे अच्छा हूँ, मैं किसी भी काम को अच्छे तरीके से कर सकता हूँ, मुझमें काबिलियत है, तब तक आप किसी भी क्षेत्र में सफलता नहीं पा सकते हैं। दूसरा पॉइंट है कि मैं ये काम कर सकता हूँ, कितना भी कठिन हो। आपने भी देखा होगा जब भी आपके ऊपर कोई परेशानी आती है तो आप या तो उससे हार जाते हैं या फिर उसको जीतते हैं। तो वो जीतने वाली प्रवृत्ति आपके अंदर लानी होगी और अपने से बोलना होगा कि मैं ये काम कर सकता हूँ। चाहे कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी हो, अगर आप अंदर अपने अंदर ये बात ठान लेंगे कि मैं ये कर सकता हूँ तो आप निश्चित तौर पर कर लेंगे। और तीसरा है कि भगवान हमेशा मेरे साथ है। कुछ लोग बोलते हैं कि मेरी किस्मत अच्छी नहीं है या मेरा समय ठीक नहीं चल रहा है, तो इस चीज़ से भी उभर जाइए, बाहर आ जाइए। ये ज़रूर बोल समझिए कि भगवान आपके हमेशा साथ है, यानी किस्मत आपकी हमेशा अच्छी है, ये मानकर चलिए। चौथा पॉइंट है कि मैं एक विजेता हूँ, यानी अपने आप को एक विनर के तौर पर देखिए। आज तैयारी कर रहे हैं, फेल हो रहे हैं, मुश्किलें आ रही हैं, इस पर बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए। एक बात पर ध्यान दीजिए कि मैं विनर हूँ, यानी मैं जीत चुका हूँ और मैं जीतूंगा। पांचवा पॉइंट है कि आज का दिन मेरा है, यानी कि आज मेरा दिन है और आज मैं पूरी तरीके से उसको यूटिलाइज करूँगा और उस पूरे दिन को अपने मुताबिक चलाऊंगा, यानी कि जैसा मैं चाहता हूं वैसा मेरा पूरा दिन गुजरेगा। तो आप बोल सकते हैं कि पूरा दिन आपका है और आप उस पूरे दिन को अपने ढंग से चलाइए। तो चलिए अब आज के न्यूज़पेपर को शुरू करते हैं। नेशनल न्यूज़, नेशनल न्यूज़ से शुरू करते हैं। तीन नेशनल न्यूज़ हैं हमारे लिए। पहला है कि दिल्ली में कोरोना वायरस को हरा चुकी है एक चौथाई आबादी। 11 जुलाई में हुए सीरो सर्वे में तेईस दशमलव अड़तालीस फीसदी लोगों में मिली एंटीबॉडी। दूसरा है कि किसान आज से अपनी उपज कहीं भी बेचने के लिए स्वतंत्र होंगे। सरकार ने ये बहुत बड़ी राहत दी है। क्या है ये राहत, डिटेल में देखेंगे। और तीसरा है कि अंडर ग्रेजुएट 17 नवंबर और पोस्ट ग्रेजुएट दिसंबर में शुरू होगा सत्र। पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं कि दिल्ली में कोरोना वायरस को हरा चुकी है एक चौथाई आबादी।
एक तरफ जहाँ दिल्ली में कोरोना से जंग का प्रबंधन मजबूत दिख रहा है, वहीं जून के तीसरे हफ्ते के सर्वे में यह बात भी सामने आ रही है कि इससे लड़ने के लिए लोगों में प्रतिरोधक क्षमता भी पैदा हो रही है। दिल्ली में कराए गए सीरो सर्वे में यह जानकारी सामने आई है। बड़ी आबादी में कोरोना के एंटीबॉडी मिलने के बाद भी national centre for disease control यानी एनसीडीसी ने दिल्ली में हर्ड इम्यूनिटी स्थित पहुँच जाने से इनकार किया है। एनसीडीसी के निदेशक डॉक्टर एस के सिंह ने बताया कि अभी भी तीन चौथाई आबादी वायरस से बची हुई है और उसके संक्रमित होने का खतरा बरकरार है। डॉक्टर एस के सिंह के अनुसार दिल्ली के सभी 11 जिलों से इक्कीस हज़ार तीन सौ सत्तासी लोगों के खून के नमूनों की जाँच की गई है। इनमें से तेईस दशमलव अड़तालीस प्रतिशत नमूनों में कोरोना वायरस के एंटीबॉडी पाए गए हैं। इससे साफ होता है कि ये लोग कभी ना कभी कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं और उनके शरीर में उसके खिलाफ एंटीबॉडी भी बन चुकी है, लेकिन उनके, उन्हें इसका पता ही नहीं चला है। अब क्या है एंटीबॉडी, इसके बारे में जान लीजिए। एंटीबॉडी ऐसे प्रोटीन यौगिक हैं जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली का हिस्सा हैं। एंटीबॉडी इम्यूनोग्लोबुलिन से के, के नाम से भी जाना जाता है। हमारे रक्त या शरीर के अन्य तरल पदार्थों में पाए जाते हैं। इनकी उपयोगिता प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा बैक्टीरिया व वायरस को पहचानने और उन्हें बेअसर करने में है। अब ये सर्वे क्यों कराया गया? सीरो सर्वे में किसी स्थान पर हर समूह के लोगों के रक्त के नमूनों की जांच का शरीर की प्रतिरोधक क्षमता का पता लगाया जाता है। इसके बिना लक्षण वाले उन मरीजों की पहचान होती है जिन्हें संक्रमण हुआ तो था, लेकिन अपनी प्रतिरोधक क्षमता के कारण वे ठीक हो गए थे। अब हर्ड इम्यूनिटी का मतलब क्या होता है? हर्ड इम्यूनिटी यानी सामूहिक प्रतिरोधक क्षमता। इसका मतलब यह है कि भविष्य में लोगों को बचाने के लिए फिलहाल आबादी के एक तय हिस्से को वायरस से संक्रमित होने दिया जाए। उन, इससे उनके शरीर के अंदर संक्रमण के खिलाफ सामूहिक इम्यूनिटी यानी प्रतिरोधक क्षमता पैदा होती है। इससे शरीर में वायरस के खिलाफ एंटीबॉडी बनेंगे, जिससे उनके शरीर से निका, निकाल कर वैक्सीन तैयार करने की कोशिशें की जा सकती हैं। इससे फिर दोबारा कभी ये वायरस ना तो उन्हें संक्रमित करेगा और ना ही दूसरों को। अब नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। किसान आज से अपनी उपज कहीं भी बेचने के लिए स्वतंत्र। मोदी सरकार ने किसानों को बड़ी राहत देते हुए फैसला बिक्री के रास्ते यानी कि राहत देते हुए फसल बिक्री के रास्ते में आने वाली सभी बाधाओं को दूर कर दिया है। सरकार ने बाधा मुक्त कृषि व्यापार के लिए दो अध्यादेश जारी किए हैं। इसका सीधा सा मतलब यह है कि अब किसान अधिसूचित मंडियों से बाहर कहीं भी अपनी उपज बेचने के लिए स्वतंत्र है। इसके अलावा किसान बुआई से लेकर भी कृषि व्यापार से जुड़ी कंपनियों व थोक व्यापारियों के साथ अपनी उपज की बिक्री का करार कर सकेंगे। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य अध्यादेश और मूल्य आश्वासन पर किसान समझौते और कृषि सेवा अध्यादेश को मंगलवार को अधिसूचित कर दिया। यानी ये दोनों अध्यादेश मंगलवार से लागू हो गए। इन दोनों अध्यादेशों की घोषणा 5 जून को हुई थी। अधिसूचना के मुताबिक कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य अध्यादेश के तहत किसानों को राज्य के भीतर या राज्य के बाहर कहीं भी अपनी पसंद के बाजार, संग्रह केंद्र, गोदाम, कोल्ड स्टोरेज कारखाने को अपनी उपज बेचने की छूट मिल गई है। किसानों पर अब सरकार की तरफ से अधिसूचित मंडियों में ही अपनी उपज बेचने की बाध्यता नहीं होगी। तीसरी न्यूज़ है कि अंडर ग्रेजुएट सत्र नवंबर व पोस्ट ग्रेजुएट दिसंबर में होगा शुरू। कोई बड़ा उलटफेर नहीं हुआ तो विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में अंडर ग्रेजुएट का सत्र अब नवंबर से और पोस्ट ग्रेजुएट का सत्र दिसंबर में शुरू होगा। हालाँकि अंडर ग्रेजुएट व पोस्ट ग्रेजुएट के दूसरे और तीसरे वर्ष के छात्रों की पढ़ाई अगस्त में ही शुरू हो जाएगी। यह शुरुआत में घर में ऑनलाइन तरीके से कराई जाएगी, लेकिन कोरोना संक्रमण की स्थिति सामान्य होने के बाद यह पहले की तरह क्लासरूम के जरिए होगी। यह फैसला विश्वविद्यालयों पर छोड़ा गया है। कोरोना के चलते बड़ा बंद पड़े विश्वविद्यालयों व कॉलेजों की शैक्षणिक गतिविधियों को फिर से शुरू करने को लेकर प्रोफेसर आर सी कुहाड़ की अगुवाई में गठित यूजीसी की उच्च स्तरीय कमेटी ने यह सिफारिश की है। तो ये नेशनल पेज की तीन न्यूज़ थी। अब इंटरनेशनल पेज पर आते हैं। इंटरनेशनल पेज में हमारे लिए एक न्यूज़ है और वो न्यूज़ है कि कोरोना की आड़ में भारत की ज़मीन हथियाना चाहता था चीन, ये बोला है अमेरिका ने। अमेरिका ने साफ कहा है कि कोरोना वायरस की आड़ में चीन लद्दाख क्षेत्र में भारत की जमीन हथियाना चाहता था। गलवान घाटी में सीमा विस्तार की चीन की व्याकुलता पर चिंता जताते हुए अमेरिका ने बीजिंग को भारत के साथ तनाव कम करने की नसीहत भी दी है। साथ ही दक्षिण चीन सागर को में दादागिरी दिखाने पर उसे आड़े हाथों भी लिया है। अमेरिकी संसद के निचले सदन प्रतिनिधि सभा में सर्वसम्मति से राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकरण अधिनियम में संशोधन पारित करते हुए गलवान घाटी में भारत के साथ आक्रामकता और दक्षिण चीन सागर में दादागिरी दिखाने को लेकर चीन पर निशाना साधा है। भारतीय अमेरिकी सांसद एमी बेरा के साथ कांग्रेस सदस्य स्टीव चाबोट ने सोमवार को एक संशोधन प्रस्ताव रखा था।
एनडीएए संशोधन में कहा गया कि वास्तविक नियंत्रण रेखा दक्षिण चीन सागर, सेनकाकू द्वीप जैसे विवादित क्षेत्रों में चीन का सीमा विस्तार और आक्रामकता गहरी चिंता के विषय हैं। चीन पर तनाव, सीमा पर तनाव कम करने के लिए चीन और भारत को मिलकर काम करने को कहा गया है। अमेरिका के रक्षा मंत्री मार्क एस्पर ने मंगलवार को कहा कि वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारत की और चीन के बीच की स्थिति अमेरिका बहुत करीब से निगरानी कर रहा है। एस्पर ने चीनी सैन्य गतिविधियों को क्षेत्र को अस्थिर करने वाला बताया है। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में हमारे लिए दो न्यूज़ हैं। पहली न्यूज़ है भारत अमेरिका के बीच छोटे व्यापारिक करार का संकेत और दूसरी न्यूज़ है कि चुनौतियों के बावजूद निजीकरण को लेकर सरकार कर रही बड़ी तैयारी। पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। रक्षा क्षेत्र में पार्टनरशिप के बाद भारत और अमेरिका व्यापारिक क्षेत्र में भी संबंधों को मजबूती देने की दिशा में बढ़ रहे हैं। दोनों देशों के बीच जल्द ही छोटे स्तर के व्यापारिक करार पर बातचीत शुरू हो सकती है। भारत इस करार के तहत अमेरिका पर जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस यानी जीएसपी को फिर से बहाल करने की मांग कर सकता है। बदले में अमेरिका के लिए भारत सशर्त अपने डेयरी उत्पाद बाजार को खोल सकता है। भारत की कोशिश होगी कि फार्मा के लिए प्रेफरेंशियल सिस्टम बहाल हो जाए ताकि अमेरिका में भारतीय दवा के निर्यात में और बढ़ोतरी हो सके। जीएसपी की सूची में शामिल वस्तुओं के आयात पर अमेरिका में शुल्क नहीं लगता है, जिससे वह वस्तु अमेरिका में सस्ती हो जाती है। अमेरिका ने भारत को यहाँ तक संकेत दिए हैं कि भारत यदि चीन से सामान मंगाना छोड़ दे तो अमेरिका का बाजार भारत के लिए पूरी तरह से खुल सकता है। अभी भारत को दवा उत्पादन के लिए सत्तर फीसदी से अधिक कच्चा माल चीन से आयात करना पड़ता है। अमेरिका के लिए भारत के डेयरी बाजार को खोलने की इजाज़त कुछ शर्तों के साथ ही दी जाएगी। शाकाहारी गाय के दूध से बने डेयरी उत्पाद को ही भारत में बिक्री की इजाज़त मिल सकती है। पिछले सप्ताह भारत के वाणिज्य व उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और उनके समक्ष अमेरिकी वाणिज्य मंत्री डब्ल्यू रॉस के बीच वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर हुई बैठक में दोनों तरफ से व्यापारिक करार पर फिर से बातचीत शुरू करने की दिशा में दिलचस्पी दिखाई गई है। भारत और अमेरिका के बीच व्यापारिक करार की बातचीत पिछले एक साल से अधिक समय से चल रही है। नेक्स्ट है कि चुनौतियों के बावजूद निजीकरण को लेकर सरकार कर रही बड़ी तैयारी। ऐसे समय में जब लॉकडाउन की वजह से आर्थिक गतिविधियाँ सुस्त हैं, तब वित्त मंत्रालय के नेतृत्व में अभी तक के सबसे बड़ी निजीकरण प्रक्रिया को लेकर काम शुरू किया गया है।
सरकारी तेल कंपनियाँ, सरकारी बैंकों जैसे रणनीतिक क्षेत्रों में पहले से जारी निजीकरण का काम जो ठहरा हुआ था, उसे नए सिरे से आगे बढ़ाया जाएगा। इसके तहत एक सार्वजनिक क्षेत्र की तेल कंपनियों में दूसरी सरकारी तेल कंपनियों की क्रॉस होल्डिंग पूरी तरह से बेची जाएगी और कुल कुछ सरकारी बैंकों को सीधे तौर पर दूसरे निजी बैंकों को बेचने का भी विकल्प आजमाया जाएगा। वित्त मंत्रालय ने विनिवेश कार्यक्रम को परवान चढ़ाने के लिए हाल के दिनों में तकरीबन तीन दर्जन विभागों से संपर्क भी साधा है। इसमें पेट्रोलियम मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, कानून मंत्रालय, कंपनी कार्य मंत्रालय, श्रम मंत्रालय से लेकर भारतीय प्रतिभूति व विनिमय बोर्ड यानी सेबी, भारतीय बीमा विनियामक व विकास प्राधिकरण यानी इरडा जैसी नियामक एजेंसियाँ शामिल है। Department of investment and public asset management यानी दीपम के अधिकारियों का कहना है कि उच्च स्तर पर पहले ही स्पष्ट किया जा चुका है कि चुनौतीपूर्ण समय में बड़े सुधारों पर और ज़्यादा ध्यान देना है ताकि जब माहौल में सुधार हो तो हम बड़ी छलांग के लिए तैयार रहें। तो ये बिजनेस पेज की दो न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में हर बार की तरह तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है हमारा खुद को आईना दिखाने का समय। इतिहास की पुनर्समीक्षा और दिग्गजों के बुत हटाने को तैयार हैं, पर इसमें अपनी नैतिक अदूरदर्शिता पर गहन विचार कर उसे दूर करने का भी प्रयास करना होगा। ये लिखा है, ये लिख, आर्टिकल लिखा गया है द न्यूयॉर्क टाइम्स के स्तंभकार निकोलस क्रिस्टॉफ द्वारा। दूसरा आर्टिकल है कि जाति मजहब की घिनौनी राजनीति। जाति मजहब की राजनीति इतनी गिर गई है कि कुख्यात तत्वों के साथ भी खड़े होने में संकोच नहीं किया जा रहा है। और ये आर्टिकल लिखा है दैनिक जागरण के एसोसिएट एडिटर राजीव सचान द्वारा। तीसरा आर्टिकल है किसान हितैषी कदम। जिस तरीके से किसानों को अपनी उपज अब कहीं भी बेचने की स्वतंत्रता दी गई है, ये किसानों के लिए एक अच्छा कदम माना जा रहा है। इसी पर लिखा गया है तीसरा आर्टिकल। तो पहले आर्टिकल से हम शुरू करते हैं, खुद को आईना दिखाने का समय। यह दौर बहुत घटना प्रधान है। अमेरिका और अन्य जगह विवादित प्रतिमाएँ गिराई जा रही हैं। इतिहास की प्रतिभूतियों का नए सिरे से आकलन हो रहा है। ऐसे में मुझे इस बात को लेकर हैरानी है कि हमारी आने वाली पीढ़ियाँ इस दौर और खुद हमारे बारे में क्या अनैतिक पाएँगी। आज के किस नायक को खारिज किया जाएगा, किसकी प्रतिमाओं को गिराया जाएगा, भविष्य की पीढ़ियाँ हमारे दामन पर अनैतिक धब्बों को देखकर क्या राय बनाएँगी। मेरे ख्याल से तो एक पहलू निश्चित रूप से पशुओं के प्रति हमारी क्रूरता से जुड़ा होगा। आधुनिक समाज फैक्ट्रियों में प्रोटीन उत्पादन पर निर्भर है। किफ़ायती होने के साथ साथ इसमें प्रचुर मात्रा में उत्पादन संभव है। हालाँकि इस प्रक्रिया में पशुओं को असहनीय पीड़ा के दौर से गुजरना पड़ता है। पिछले 200 वर्षों के दौरान दुनिया पशु अधिकारों के लिए और अधिक संवेदनशील बनी है। सामंतवादी यूरोप में तो पशु क्रूरता से जुड़े कई खेल प्रचलित हैं। हालाँकि अब तमाम राज्य और देश पशु संरक्षण कानून बना रहे हैं। गत वर्ष अमेरिका में 9.3 अरब मुर्गे काटे गए, यानी प्रत्येक अमेरिका, अमेरिकी के अनुपात में 28 मुर्गे। यह भी देख लीजिए कि उन्हें किस तरह मारा जाता है। सबसे पहले मुर्गों की टांगों को धातु से बांधा जाता है, फिर इलेक्ट्रिक बाथ दी जाती है, इसके बाद उनकी गर्दन उतारते हैं और उन्हें बेहद गर्म पानी में डुबाया जाता है। इस पूरी प्रक्रिया, यह जो पूरी प्रक्रिया है बहुत करीने से चलती है। इसके बावजूद बंधन में बंधे होने के कारण कुछ मुर्गों की टांगें और पंख टूट जाते हैं। जब यह सिस्टम नाकाम हो जाता है तो वे आरी से आगे जद्दोजहद करते हैं। किसी बच्चे को तो पक्षी के पंख तोड़ने पर सजा दी जा सकती है, लेकिन कारपोरेट अधिकारियों का अरबों की तादाद में पक्षियों को प्रताड़ित करने पर कुछ नहीं बिगड़ता। फैक्ट्री फ़ार्मिंग अग्रिम मोर्चे पर तैनात मानव कर्मियों को भी नुकसान पहुँचा रही हैं। फिर चाहे मामूली भुगतान पाने वाले वे संघर्षरत किसान हों जो पशु को बड़ा करके कसाई खाने तक लाते हैं, या फिर उन कल कारखानों में काम करने वाले कर्मचारी जिन्हें कमज़ोर रक्षा कवच हासिल होता है, अब वे कोरोना वायरस की गिरफ्त में आकर बीमार पड़ रहे हैं। ऐसी स्थिति में लोगों का रवैया बदल रहा है। देखिए, ये बात सही है कि आज के समाज में पशुओं को लेकर जिस तरीके से, जैसे आम भाषा में हम लोग बोलते हैं बूचड़ खाना, तो इसमें जिस तरीके से पशुओं को काटा जाता है वो वाकई में निंदनीय है। और आपने कई वीडियोस भी देखे होंगे और ये जैसा इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि मुर्गियों के साथ या मुर्गों के साथ जिस तरीके से उसका कटिंग की जाती है, कई वीडियोस ऐसे हैं जो आप देख कर वाकई में दहल जाएँगे। तो ये एक समाज में अब परिवर्तन की ज़रूरत है। आप थोड़ा सा परिवर्तन लाइए, पशुओं को भी ये समझिए कि उनके अंदर जान है, तो शायद कुछ स्थिति पशुओं की बेहतर हो सके। क्योंकि कई देशों में पशु संरक्षण कानून बनाए जा रहे हैं, भारत में भी बनाया गया है, लेकिन उसको और सख्त करने की ज़रूरत है। जलवायु परिवर्तन तीसरी ऐसी कसौटी होगी जिस पर भविष्य की पीढ़ियाँ हमें बहुत कड़ाई से कसेंगी। हमारी पीढ़ी की लापरवाही अत्यंत प्रतिकूल मौसमी परिस्थितियों का कारण बनेगी। बाढ़ और प्रचंड गर्म हवाओं का कहर बढ़ेगा। इससे यह तस्वीर बनेगी कि 21वीं सदी की शुरुआत का मानव इतना स्वार्थी रहा कि कार्बन उत्सर्जन घटाने को लेकर उसने छोटे छोटे कदम उठाना भी गवारा नहीं समझा। इन्हीं चिंताओं पर मेरे साथ संवाद में ब्राउन यूनिवर्सिटी में भौतिक के प्रोफेसर ब्रैड मास्टर ने कहा, सौ वर्षों से में हमारी पीढ़ी को 19वीं सदी के नस्लवादियों जैसे या उससे भी बदतर माना जाएगा। जलवायु परिवर्तन से निपटने में नाकामी इसकी वजह होगी, जिसके कारण हम भविष्य की पीढ़ियों को विरासत में एक बदहाल ग्रह सौंपेंगे। इसलिए मैं इतिहास की पुनर्समीक्षा और दिग्गजों के बूथ हटाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन यह भी उतना ही महत्वपूर्ण है कि हम अपनी नैतिक अदूरदर्शिता पर गहराई से विचार कर उसे दूर करने के प्रयास करें, क्योंकि इसके लिए अभी भी वक्त है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं, जाति मजहब की घिनौनी राजनीति। दुर्दांत अपराधी विकास दुबे अभी भी चर्चा में है। इसकी एक वजह उसके मारे जाने के बाद यह बेसुरा राग छोड़ा जाना है कि योगी सरकार में ब्राह्मणों पर अत्याचार हो रहे हैं। दलित ब्राह्मण समीकरण के सहारे राजनीति करने वाली मायावती ने विकास दुबे के मारे जाने के बाद कहा कि किसी गलत व्यक्ति के अपराध की सजा के तौर पर उसके पूरे समाज को प्रताड़ित और कटघरे में नहीं खड़ा किया जाना चाहिए। उन्होंने संकेत नहीं, स्पष्ट तौर पर यही कहने की कोशिश की कि योगी सरकार विकास दुबे के बहाने पूरे ब्राह्मण समाज को प्रताड़ित कर रही है। इन्हीं मायावती ने विकास दुबे के हाथों आठ पुलिसकर्मियों के मारे जाने के बाद कहा था कि इस सनसनीखेज घटना के लिए सरकार को अपराधियों को किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ा जाना चाहिए, चाहे इसके लिए विशेष अभियान चलाने की जरूरत क्यों ना पड़े। उन्होंने ब्राह्मण कार्ड खेला, खेलना शायद इसलिए जरूरी समझा क्योंकि जाति की राजनीति करने वाले कुछ ब्राह्मण नेता पहले से ही यह प्रचारित करने में लगे हुए थे कि उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों पर आफत आ गई है। वे इसके लिए आपसी विवाद, रंजिश, संपत्ति विवाद और यहाँ तक कि लूट डाके की घटनाओं में मारे गए ब्राह्मणों, ब्राह्मण लोगों का भी उल्लेख कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों की जान मान पर बन आई है। यह माहौल बनाने के लिए बीते दिनों ट्विटर पर ब्राह्मण हत्यारा ट्रेंड कर गया। इसमें देश भर के कांग्रेस जनों ने बड़े उत्साह से भाग लिया। दून स्कूल में पढ़े जितिन प्रसाद उच्च शिक्षित हैं और केंद्र सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं, लेकिन उन्हें यही लगता है कि उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों के मान सम्मान की रक्षा के लिए उन्हें एकजुट होने की जरूरत है। उनकी माने तो ब्राह्मणों को लेकर योगी सरकार की भावना ठीक नहीं है। वह किसी आधार पर इस नतीजे पर पहुँच रहे हैं, इसका कोई अता पता नहीं है। दरअसल अब मकसद दुष्प्रचार करना हो तो फिर तथ्यों की अनदेखी करना जरूरी हो जाता है। केवल राजनीतिक दुकान चलाने वाले ही विकास दुबे या आनंद पाल सिंह जैसे तत्वों को मोहरा नहीं बनाते, गैर राजनीतिक लोग भी यह काम करते हैं। वह भी इस या उस बहाने आपराधिक तत्वों के साथ खड़े होने का काम करते हैं। दिल्ली दंगे के दौरान जिस ताहिर हुसैन के घर को दंगाइयों ने सुरक्षित मोर्चा बना लिया था, जहाँ खुफिया ब्यूरो के कर्मचारियों की चाकुओं से गोदकर हत्या की गई थी, उसे सील किए जाने की पुल, दिल्ली पुलिस की कार्रवाई पर सबसे ज़्यादा तकलीफ़ गीतकार जावेद अख्तर को हुई थी। हालाँकि वह खुद को नास्तिक, धर्मनिरपेक्ष, तर्कवादी वगैरह बताते हैं, लेकिन उन्होंने ताहिर हुसैन के प्रति हमदर्दी जताने में संकोच नहीं किया। इस संकोच का परित्याग कई मुस्लिम पत्रकारों ने भी किया है। वे आज भी बेशर्मी से के साथ इस दुष्प्रचार की बीन बजा रहे हैं कि दंगों की साजिश रचने का आरोपी ताहिर हुसैन बेचारा है, खुलेआम गोली चलाने वाला शाहरुख भोला भाला है और जाकिर नाइक से दोस्ती गांठने वाले खालिद सैफी सांप्रदायिक के खिलाफ अलग जगाने वाला नेक बंदा है। यह बेशर्मी की हद है, लेकिन यह हद पहले भी पार होती रही है और इसी कारण माफिया तत्व राजनीति में सक्रिय होकर विधायक और सांसद बनते रहते हैं। इससे खराब बात और कोई नहीं हो सकती कि जाति मज़हब के नाम पर की जाने वाली राजनीति इस हद तक गिर जाती है कि कुख्यात अपराधियों के पक्ष में खड़े होने में संकोच नहीं किया जाता है। पता नहीं इस घटिया राजनीति पर लगाम कैसे लगेगी, लेकिन यह समझने की सख्त ज़रूरत है कि पुलिस और न्यायिक सुधार अनिवार्य हो चुके हैं। समय पर सही न्याय इस तरह की राजनीति पर लगाम लगाने का काम करेगा। अब तीसरे आर्टिकल पर आते हैं कि किसान हितैषी कदम। किसानों को अपनी उपज कहीं पर भी बेचने की सुविधा देने वाले अध्यादेश के प्रभावी होने के साथ ही भारतीय कृषि के नए युग में प्रवेश का मार्ग प्रशस्त होता दिख रहा है। चूँकि किसी चूँकि इसी के साथ इस अध्यादेश को भी अधिसूचित कर दिया गया है कि जिसके तहत अनुबंध खेती को अनुमति दी गई है, इसलिए उम्मीद की जाती है कि हमारे किसान न केवल अपनी उपज का लाभकारी मूल्य हासिल करने में समर्थ होंगे, बल्कि उन्नत खेती की ओर भी अग्रसर हो सकेंगे। यह देखना अब देखना है कि इन कदमों से किसानों की आय दोगुना करने का लक्ष्य पूरा हो सकेगा या नहीं। यद्यपि कोरोना संकट के चलते यह लक्ष्य दूर होता नज़र आ रहा है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती है कि इस गहन संकट के समय खेती एक बड़ा सहारा बनी है। इससे भी खुद यह है, सुखद यह है कि कोरोना संकट के बावजूद खेती अर्थव्यवस्था को सहारा देती नज़र आ रही है। कृषि उत्पादन में बढ़त की संभावना है। एक अन्य शुभ संकेत यह भी है कि खेती में काम आने वाले यंत्रों और ट्रैक्टरों के साथ उर्वरकों की मांग में वृद्धि देखने को मिल रही है। यह सिलसिला का, कायम रहे, इसके लिए सरकार को हर संभव उपाय करने चाहिए। यह सही समय है कि खेती को आधुनिक बनाने के साथ कृषि उपज के भंडारण और वितरण की समुचित व्यवस्था की जाए। तो ये एडिटोरियल पेज के तीन आर्टिकल थे। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है स्पोर्ट्स पेज। स्पोर्ट्स पेज में हमारे लिए एक न्यूज़ है, यूएई में होगा पूरा आईपीएल, ये बोला है पटेल ने। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड इस साल इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल का आयोजन संयुक्त अरब अमीरात में कराने के लिए अब सरकार से इजाज़त मांग रहा है। इसका मतलब यह है कि तय है कि इस साल आईपीएल यूएई में खेला जाएगा। आईपीएल कमिश्नर ब्रजेश पटेल ने इसकी पुष्टि की है। इस साल अक्टूबर नवंबर में ऑस्ट्रेलिया में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप खेला जाना था, जो स्थगित कर दिया गया है। ऐसे में बीसीसीआई सितंबर, अक्टूबर और नवंबर के विंडो में आईपीएल करा सकता है। आईपीएल के आयोजन के लिए यूएई के अलावा श्रीलंका की ओर से भी बीसीसीआई को ऑफर मिला था। भारत में कोविड 19 महामारी में लगातार बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए आईपीएल का भारत से बाहर होना पहले से तय माना जा रहा है। ब्रजेश पटेल ने कहा कि हमें अभी इस पर फैसला लेना है और आईपीएल कब शुरू होगा, शायद सितंबर में अमीरात बोर्ड में हमें आईपीएल आयोजन करने का प्रस्ताव दिया है। तो ये आज का यानी 22 जुलाई 2020 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।